परिचय। विद्यार्थियों, तैयार हो जाइए। आज हम शंकु परिच्छेद के बारे में पढ़ेंगे। क्या आपने कभी पहिया देखा है? उसका आकार कैसा होता है? हाँ, वह वृत्ताकार होता है। आप में से कितने लोगों के पास अपने घर में डिश टीवी है और क्या आप जानते हैं कि उसका आकार कैसा होता है? हाँ, वो परवलयाकार होता है। अच्छा, क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमने का मार्ग क्या होता है? हाँ, वह दीर्घवृत्तीय होता है। तो अंततः कौन मुझे बताएगा कि इस वस्तु का आकार कैसा है? वह अति परवलयाकार है। इस पाठ में आप सीखेंगे कि इन आकारों का विश्लेषण कैसे करते हैं और विभिन्न वस्तुओं की परिकल्पना में इनकी क्या भूमिका है। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। दिए गए केंद्र के निश्चित बिंदुओं से होकर जाने वाले वृत्त का समीकरण ज्ञात करना। दिए गए मापदंडों की सहायता से परवलय का समीकरण ज्ञात करने और उसके अक्ष और नाभि के निर्देशांकों को दर्शाना। दिए गए मापदंडों की सहायता से दीर्घवृत्त का समीकरण ज्ञात करना। दिए गए मापदंडों की सहायता से अतिपरवलय का समीकरण ज्ञात करना। शंकु के परिच्छेद। किसी शंक्वाकार सतह को एक समतल द्वारा परिच्छेदित करने से प्राप्त वक्रों को शंकव यानी Conic Section कहते हैं। हम जानते हैं कि शंकु एक सतह या एक ठोस आकृति है जिसे एक रेखा गुजार कर बनाया जाता है, जिसमें रेखा हमेशा एक समतल को प्रतिच्छेदित करती है, जिसे नियता कहते हैं, और जिन स्थिर बिंदुओं से होकर गुजरती है उन्हें शीर्ष कहते हैं। अब हम एक लंब वृत्तीय शंकु के विभिन्न परिच्छेदों की चर्चा करेंगे। एक लंब वृत्तीय शंकु का एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद, जो कि उसके आधार के समानांतर होता है, वृत्त कहलाता है। एक लंब वृत्तीय शंकु एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद, जो कि शंकु की जनक के समानांतर होता है, परवलय कहलाता है।
एक लंबवृत्तीय शंकु एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद जो कि किसी भी जनक के समानांतर नहीं होता और न ही शंकु के अक्ष के लंबवत और न ही समानांतर होता है, दीर्घवृत्त कहलाता है। एक लंबवृत्तीय शंकु एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद जो कि शंकु के अक्ष के समानांतर होता है, अतिपरवलय कहलाता है। वृत्त। एक वृत्त एक समतल में सभी बिंदुओं का समुच्चय या सेट होता है, जो समतल में एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित होता है। वृत्त पर एक बिंदु से वृत्त के केंद्र की दूरी को त्रिज्या कहते हैं। वृत्त के समीकरण को इस तरह भी लिखा जा सकता है, जहां C H के वृत्त का केंद्र बिंदु है, R वृत्त की त्रिज्या है, A X Y वृत्त पर एक बिंदु है। उदाहरण, केंद्र तीन दो और त्रिज्या सात से वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए। हल, हमें वृत्त का केंद्र तीन दो और त्रिज्या सात दिया गया है। केंद्र एच के और त्रिज्या आर के एक वृत्त का समीकरण इस प्रकार दिया गया है। केंद्र और त्रिज्या का मान रखने के बाद हम पाते हैं कि x घटा तीन का वर्ग जमा y घटा दो का वर्ग बराबर है सात वर्ग के, जो कि गणना करके हल करने पर x वर्ग जमा y वर्ग घटा 6x घटा 4y बराबर 36 प्राप्त होगा। परवलय। एक समतल वक्र का निर्माण एक लंब वृत्तीय शंकु के प्रतिच्छेदन द्वारा एवं एक शंकु के भाग के समानांतर एक समतल द्वारा अथवा एक निश्चित सरल रेखा से समान दूरी पर स्थित बिंदु जो कि रेखा पर स्थित नहीं है, उसके द्वारा संकेंद्रक द्वारा होता है। निश्चित सरल रेखा को नियता कहते हैं। निश्चित बिंदु को नाभि कहते हैं। परवलय का अक्ष जिस बिंदु पर परवलय को काटता है, उसे परवलय का शीर्ष कहते हैं। नियता के लंबवत और नाभि से होकर जाने वाली रेखा को परवलय का अक्ष कहते हैं।
परवलय का मानक समीकरण। यदि शीर्ष मूल बिंदु पर हो और इसके सममित अक्ष x अक्ष या y अक्ष के अनुदिश हों तो परवलय के ऐसे चार संभव दिक विन्यास हैं। परवलय का समीकरण y वर्ग बराबर चार ए एक्स, वाई वर्ग बराबर घटा चार ए एक्स, एक्स वर्ग बराबर चार ए वाई, एक्स वर्ग बराबर घटा चार ए वाई। परवलय की नाभि से जाने वाली और परवलय की अक्ष के लंबवत रेखा खंड जिसके अंत बिंदु परवलय पर हों, उसको परवलय की नाभिलंब जीवा कहते हैं। परवलय y वर्ग बराबर चार ए एक्स की नाभिलंब जीवा की लंबाई चार ए है। उदाहरण, उस परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसकी नाभिलंब जीवा चार इकाई है, जिसका अक्ष रेखा तीन एक्स जमा चार वाई घटा चार बराबर शून्य है और शीर्ष की स्पर्शजया रेखा चार एक्स घटा तीन वाई जमा सात बराबर शून्य है। हल, माना कि P एक्स वाई परवलय पर कोई बिंदु है, शीर्ष की स्पर्शजया के लंबवत PM और उसके अक्ष के लंबवत PN खींचें तथा PN वर्ग बराबर होगा नाभिलंब जीवा गुणे PM के। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। अब PN बराबर अक्ष तीन एक्स जमा चार वाई घटा चार बराबर शून्य पर पी एक्स वाई से लंब की लंबाई है तीन एक्स जमा चार वाई घटा चार बटे नौ जमा सोलह का वर्गमूल बराबर तीन एक्स जमा चार वाई घटा चार बटे पांच। पीएम बराबर शीर्ष की स्पर्शजया ए चार एक्स घटा तीन वाई जमा सात बराबर शून्य पर पी एक्स वाई से लंब की लंबाई चार एक्स घटा तीन वाई जमा सात बटे सोलह जमा नौ का वर्गमूल बराबर चार एक्स घटा तीन वाई जमा सात बटे पांच। नाभिलंब जीवा है चार। समीकरण एक से तीन एक्स जमा चार वाई घटा चार बटे पांच वर्ग बराबर चार गुणा चार एक्स घटा तीन वाई जमा सात बटे पांच। तीन एक्स जमा चार वाई घटा चार का वर्ग बराबर बीस, चार एक्स घटा तीन वाई जमा सात। ये परवलय का अभीष्ट समीकरण है।
दीर्घवृत्त। एक दीर्घवृत्त एक तल के उन बिंदुओं का समुच्चय है जिनका तल में दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का योग अचर होता है। दो स्थिर बिंदुओं को दीर्घवृत्त की नाभियाँ कहते हैं। नाभियों को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु को दीर्घवृत्त का केंद्र कहते हैं। दीर्घवृत्त की नाभियों से जाने वाला रेखाखंड दीर्घ अक्ष यानी मेजर एक्सिस कहलाता है, जिसकी लंबाई दो ए होती है। केंद्र से जाने वाला और दीर्घ अक्ष के लंबवत रेखाखंड लघु अक्ष यानी माइनर एक्सिस कहलाता है, जिसकी लंबाई दो बी होती है। दीर्घ अक्ष के अंत बिंदुओं को दीर्घवृत्त के शीर्ष कहते हैं। नाभियों की दूरी को दो सी से निरूपित किया जाता है। दीर्घवृत्त की उत्केंद्रता दीर्घवृत्त के केंद्र से नाभि और केंद्र से शीर्ष की दूरियों का अनुपात है, अर्थात E बराबर C बटा A। दीर्घवृत्त का मानक समीकरण। यदि दीर्घवृत्त का केंद्र मूल बिंदु पर हो और नाभियाँ x अक्ष या y अक्ष पर स्थित हों, तो ऐसे दो दिक्विन्यास हैं। X वर्ग बटा a वर्ग जमा y वर्ग बटे b वर्ग बराबर एक। X वर्ग बटे b वर्ग जमा y वर्ग बटे a वर्ग बराबर एक। दीर्घवृत्त के नाभिलंब जीवा की लंबाई x वर्ग बटे a वर्ग जमा y वर्ग बटे b वर्ग बराबर एक घटा दो बी वर्ग बटे a है। उदाहरण, यदि नाभिलंब जीवा की लंबाई नाभियों के बीच की दूरियों के बराबर हो तो दीर्घवृत्त की उत्केंद्रता ज्ञात कीजिए। हल, नाभियों के बीच की दूरी बराबर नाभिलंब जीवा की लंबाई का दो ए ई बराबर दो बी वर्ग बटे ए अथवा ए ई बराबर ए वर्ग एक घटा ई वर्ग बटे ए अथवा ई बराबर एक घटा ई वर्ग अथवा ई वर्ग जमा ई घटा एक बराबर शून्य। ई बराबर घटा एक जमा घटा एक जमा चार का वर्गमूल बटे दो बराबर घटा एक जमा घटा पाँच का वर्गमूल बटे दो। दीर्घवृत्त के लिए शून्य, जो छोटा है ई से, एक जो बड़ा है ई से। अस्वीकृत या उपेक्षित ई बराबर घटा एक घटा पांच का वर्गमूल बटे दो जो कि छोटा है शून्य से। हमें प्राप्त होता है ई बराबर पांच का वर्गमूल घटा एक बटे दो। अतिपरवलय। एक अतिपरवलय तल के उन सभी बिंदुओं का समुच्चय है जिनकी तल में दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का अंतर अचर या स्थिर होता है। दो स्थिर बिंदुओं को दीर्घवृत्त की नाभियां कहते हैं। नाभियों को मिलाने वाले रेखाखंड को अतिपरवलय का केंद्र कहते हैं। नाभियों से गुजरने वाली रेखा को अनुप्रस्थ अक्ष यानी ट्रांसवर्स एक्सिस कहते हैं। इसकी लंबाई दो ए होती है। अनुप्रस्थ अक्ष के लंबवत और केंद्र से होकर गुजरने वाली रेखा को संयुग्मी अक्ष यानी कॉन्जुगेट एक्सिस कहते हैं। इसकी लंबाई दो बी होती है। अतिपरवलय अनुप्रस्थ अक्ष को जिन बिंदुओं पर काटता है उन्हें अतिपरवलय का शीर्ष कहते हैं। दोनों नाभियों के बीच की दूरी को दो सी से निरूपित करते हैं। अतिपरवलय की उत्केंद्रता अतिपरवलय के केंद्र से नाभि और केंद्र से शीर्ष की दूरियों का अनुपात है, अर्थात E बराबर C बटे A, चूंकि C बड़ा है और बराबर है A से, इसलिए उत्केंद्रता कभी भी एक से कम नहीं होती है। अतिपरवलय के मानक समीकरण। अतिपरवलय का केंद्र मूल बिंदु पर और नाभियां x अक्ष और y अक्ष पर स्थित हों तो ऐसे दो दिक् विन्यास होंगे। X वर्ग बटे a वर्ग घटा y वर्ग बटे b वर्ग बराबर एक, y वर्ग बटे a वर्ग घटा x वर्ग बटे b वर्ग बराबर एक। अतिपरवलय की नाभिलंब जीवा की लंबाई दो बी वर्ग बटे ए है। उदाहरण, यदि संयुग्मी अक्ष की लंबाई पांच हो और उनके नाभियों के बीच की दूरियां तेरह हों तो अतिपरवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए। हल, मान लीजिए कि अतिपरवलय का समीकरण x वर्ग बटे a वर्ग घटा y वर्ग बटे b वर्ग बराबर एक, संयुग्मी अक्ष बराबर दो बी बराबर पांच, b बराबर पांच बटा दो है।
नाभियों के बीच की दूरी बराबर दो ए ई बराबर तेरह, ए ई बराबर तेरह बटे दो। अब बी वर्ग बराबर ए वर्ग, ई वर्ग घटा एक, ए वर्ग जमा बी वर्ग बराबर ए वर्ग ई वर्ग। ए वर्ग जमा पाँच बटे दो का वर्ग बराबर तेरह बटे दो का वर्ग। ए वर्ग बराबर तेरह बटे दो का वर्ग घटा पाँच बटे दो का वर्ग बराबर छत्तीस। अतिपरवलय का समीकरण x वर्ग बटे छत्तीस घटा y वर्ग बटे पच्चीस बटे चार बराबर एक, अर्थात x वर्ग बटे छत्तीस घटा चार वाई वर्ग बटे पच्चीस बराबर एक। क्या आप जानते हैं, यूक्लिड प्राचीन यूनान का एक गणितज्ञ था। उसे ज्यामिति का जनक कहा जाता है। उनके ग्रंथ गणित के इतिहास में गणितीय शिक्षण के लिए सबसे सफलतम कृति है। रने डोकार्ट ने ज्यामिति के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया। उसने वैश्लेषिक ज्यामिति का विकास किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। वृत्त समतल के उन बिंदुओं का समुच्चय होता है जो तल के एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर होते हैं। केंद्र एच के और त्रिज्या आर के एक वृत्त का समीकरण है। एक परवलय तल के उन सभी बिंदुओं का समुच्चय है जो एक निश्चित सरल रेखा और तल के एक निश्चित बिंदु जो रेखा पर स्थित नहीं है, उससे समान दूरी पर हैं। नाभियों ए शून्य, ए जो शून्य से बड़ा है और नियता x बराबर घटा ए के परवलय का समीकरण है। परवलय की नाभि से जाने वाली और परवलय की अक्ष के लंबवत रेखाखंड जिसके अंत बिंदु परवलय पर हों, उसको परवलय की नाभि लंब जीवा कहते हैं। परवलय y वर्ग बराबर चार ए एक्स के नाभि लंब जीवा की लंबाई चार ए है। एक दीर्घवृत्त तल के उन बिंदुओं का समुच्चय है जिनका तल में दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का योग अचर होता है।
X अक्ष पर नाभि वाले एक दीर्घवृत्त का समीकरण है। दीर्घवृत्त की नाभियों से जाने वाली और दीर्घ अक्ष पर लंबवत रेखाखंड जिसके अंत बिंदु दीर्घवृत्त पर हों, उसको दीर्घवृत्त का नाभिलंब जीवा कहते हैं। दीर्घवृत्त की नाभिलंब जीवा की लंबाई है। एक अतिपरवलय तल के उन सभी बिंदुओं का समुच्चय है जिनकी तल में दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का अंतर अचर होता है। X अक्ष पर नाभि वाले अतिपरवलय का समीकरण है। अतिपरवलय की नाभियों से जाने वाली और अनुप्रस्थ पर लंबवत रेखाखंड जिसके अंत बिंदु अतिपरवलय पर हों, उसको अतिपरवलय की नाभि लंब जीवा कहते हैं। अतिपरवलय के नाभि लंब जीवा की लंबाई है।